आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें True और False स्टेट करना है कि जो पॉइंट सिक्स कॉमा फोर है ये हमें गिवन है, it does not belong to the feasible region bounded by the given constraints. हमें बताना है कि ये True है या False है। तो जो कॉन्स्ट्रेंट्स गिवन है that is eight x plus five y less than equal to sixty, then four x plus five y less than equal to forty, x is greater than equal to zero, y is greater than equal to zero. तो अगर हम ये ये लाइन देखते हैं eight x plus five y is equal to sixty, तो कोऑर्डिनेट एक्सिस पे जब हम x को ज़ीरो रखेंगे तो ट्वेल्व के इक्वल होगा, एंड अगर हमने y को ज़ीरो रखा तो सिक्सटी बाई एट, इसको हम फिफ्टीन बाई टू लिख सकते हैं, तो fifteen by two comma zero होगा और इसे हम सेवन पॉइंट फाइव कॉमा ज़ीरो भी लिख सकते हैं। दूसरा इक्वेशन है four x plus five y equals to forty, तो इसका जो कोऑर्डिनेट एक्सिस है वो कितना होगा ten comma zero and zero comma eight, ठीक है। अब इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन देखते हैं, तो eight x plus five y ये सिक्सटी के वन है, four x plus five y ये फोर्टी के वन है। अगर सब्ट्रैक्ट करते तो एट माइनस फोर तो फोर एक्स हो गया और ये ट्वेंटी हो गया, तो यहाँ से x जो है ये फाइव के इक्वल आ गया। अब फाइव वाई जो है इसको हम लिख सकते हैं forty minus of four x है इस इक्वेशन से, तो फाइव वाई तो five into four x twenty है तो ये ट्वेंटी के इक्वल हो गया, तो y हो गया फोर के इक्वल। तो ये जो पॉइंट है इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ गया फाइव कॉमा फोर। अब हम कोऑर्डिनेट एक्सिस बनाते हैं और देखते हैं, ये ग्राफ्स प्लॉट करते हैं, फिजिबल रीजन फाइंड करते हैं और फिर देखते हैं पॉइंट सिक्स कॉमा फोर उसमें लाई करता है कि नहीं करता। तो ये पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन है, positive y direction, negative x direction, negative y direction. अगर हम ये लाइन प्लॉट करते हैं, ठीक है, तो ये हमारे पास किस तरह से आएगा, इस तरह से। इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, this is zero comma twelve, ठीक है, और ये है fifteen by two comma zero, fifteen by two comma zero और कोऑर्डिनेट ये ओरिजिन हो गया जीरो कॉमा जीरो। अब है ten comma zero and zero comma eight, ठीक है, तो ये कुछ इस तरह से हम लिख सकते हैं, that is zero comma eight and ten comma zero, और ये जो पॉइंट है ये हमारे पास आया है फाइव कॉमा फोर के इक्वल, ठीक है। हमें क्या गिवन है कि दोनों सारे constants less than equal to है, दैट मीन्स ये टूवर्ड्स द ओरिजिन है और positive x and positive y है, that means this is our feasible region, ठीक है। ये जो वैल्यू है ये फिजिबल रीजन में है, ठीक है। अब हमसे क्या कहा गया है ये आ गया फिजिबल रीजन। हमें देखना है सिक्स कॉमा फोर इसमें लाई करेगा कि नहीं करेगा। तो अगर हम देखें ये फोर पॉइंट तो है हमारे पास, ठीक है। अब ये फिफ्टीन बाई टू है तो सिक्स कॉमा फोर जो है ये ये फिफ्टीन बाई टू मतलब सेवन पॉइंट फाइव, तो ये सिक्स कॉमा फोर ये कहीं इधर लाई करेगा हमारे पास, ठीक है। सिक्स कॉमा फोर इधर लाई कर रहा है। हमें देखना है कि वो इस रीजन में आता है कि नहीं आता। बेसिकली हमें देखना है जो हमारे फर्स्ट लाइन है सिक्स कॉमा फोर अगर हम इधर रखते हैं तो ये कहाँ पे लाई करता है, तो क्योंकि ये ब्लू लाइन के इनवर्ड्स होना चाहिए। तो eight x plus five y, eight x plus five y minus sixty, ठीक है, at the point six comma four, ये क्या होगा eight into four that is thirty two plus five into six, तो ये कितना हो गया हमारे पास थर्टी माइनस सिक्सटी, तो ये कितना हो जाएगा टू के इक्वल। अब ये ग्रेटर देन जीरो है, इसका मतलब पॉइंट जो है वो आउटसाइड है, आउटसाइड है मतलब ये फिजिबल रीजन में नहीं है, और हमें स्टेटमेंट में यही गिवन है, तो इसका मतलब गिवन स्टेटमेंट ट्रू है। So this is our required answer.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।